नमस्कार दोस्तों, all and some में आपका स्वागत है। आज बात करूंगी म्यांमार के बारे में कुछ पुरानी किस्से। म्यांमार को ब्रह्म देश भी कहा जाता है। यह दक्षिण एशिया का एक देश है। इसका पुराना अंग्रेजी नाम जो है बर्मा था। यहाँ सबसे अधिक बर्मी नस्ल के लोग जो है निवास करते थे, इसीलिए इसे बर्मा कहते हैं। इस समय म्यांमार की राजधानी जो है नेप्यदा है। भारत और म्यांमार की सीमाएं 1600 किलोमीटर तक एक दूसरे से जुड़ी हुई है। बंगाल की खाड़ी में समुद्री सीमा से भी दोनों देश जुड़े हुए हैं। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड की जो है सीमाएं म्यांमार से सटी हैं। एक आकलन के अनुसार म्यांमार में लगभग जो है 25 लाख भारतीय प्रवासी रहते हैं। म्यांमार की नेता आंग सू की जो है भारत से गहरा नाता है। उन्होंने दिल्ली के लेडी श्री राम कॉलेज से जो है पढ़ाई की थी। तब उनकी माँ भारत में राजदूत थी। म्यांमार रोहिंग्या मुसलमानों को देश से खदेड़ने की वजह से दुनिया भर में चर्चित है। यहाँ के करीब जो है 10 लाख मुस्लिम आबादी को जनगणना में जगह नहीं दी गई। हिंसा के चलते रोहिंग्या जो है भागकर बांग्लादेश में वो आ रहे हैं। भारत और म्यांमार के संबंध बहुत पुराने हैं। उन्नीस सौ सैंतीस तक बर्मा भी भारत का ही हिस्सा था। यह वही बर्मा है जहां भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की जो है पहली संगठित लड़ाई के लीडर बहादुर शाह जफर को कैद करके रखा गया था। मौत के बाद वहीं उन्हें दफनाया गया था। बाल गंगाधर तिलक को भी बर्मा में ही अंग्रेज़ों ने कैद करके रखा था। म्यांमार के इतिहास को एक नज़र देखें तो जनवरी 1948 में जो है म्यांमार को आज़ादी मिली थी। सितंबर उन्नीस सौ सतासी को जो है नोटबंदी के चलते वहाँ के लोग बर्बाद हुए और सरकार के जो है विरोध में दंगे वहाँ भड़के थे। जुलाई उन्नीस सौ नवासी में सत्ताधारी जुंटा ने मार्शल लॉ की घोषणा की। नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी के नेता आंग सान सू की जो है घर में नज़रबंद रखा गया। मई 1990 को आम चुनाव में एनएलडी की भारी जीत जुंटा ने चुनाव के नतीजों को मानने से इनकार किया। अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है सू की को नोबेल शांति पुरस्कार मिला। जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे में सू की को नज़रबंदी से रिहाई हुई। मई 2003 में जुंटा व एनएलडी समर्थकों के बीच झड़प के बाद सू की को फिर हिरासत में लिया गया। सितंबर 2007 में जो है बौद्ध भिक्षुओं द्वारा सत्ता विरोधी प्रदर्शन हुआ। अप्रैल 2008 में सरकार ने प्रस्तावित संविधान छपवाया, जिसके मुताबिक एक तिहाई संसदीय सीटें सेना के हिस्से में जाएंगी। सू की के किसी भी प्रकार के पद ग्रहण करने पर प्रतिबंध हुआ।
और अब एक फरवरी 2021 को जो है फिर से तख्ता पलट हुआ और आंग सान सू हिरासत में है। तो ये था म्यांमार से संबंधित बातें।